अबस्कार दोस्तों मेरे चैनल देव भूमी उत्राखंड में आपका एक बार ठीच स्वागत है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और मैं किस टॉपिक पर आगे वीडियो बनाओ इसके लिए कमेंटर बॉक्स में कमेंड कीजिए आज मैं आप को बताने जा रहा हूं उत्राखंड के रोचक तक सबसे उचा से मंदिर उत्राखंड के रुद्व प्रियाग में इस्तित है यह समुद्र तल से बारह हजार फिट की उचाई पर इस्तित है माना जाता है कि यह एक हजार साल पुराना मंदिर है नंबर दू भारत का सबसे पुराना पार्क जीम नेशनल कार्वेट पार्क यह उत्राखंड के नेंता जिले में सन 1936 में से इस्तित है नेक्स्ट उत्राखंड को वीरो की भूमी भी कहा जाता है यह यहां भारत की दो रेजिमेंट कुमाव रेजिमेंट और कड़वा रेज सर्मा जिनका जन्म उत्राखंड में ही हुआ था नेक्स्ट भारत की सबसे पुरानी गुविंद वर्लब पंत्र युनिवस्टी उत्राखंड के पंत्र नगर में स्तित है सन 1970 में पीडों की सुरक्षा के लिए चलाया गया चिपकों अंदोलन उत्राखंड की महलाओं ने ही बारत की परमुक नदियां गंगा और यम्ना का उद्गमिस्तर भी उत्राखंड के गंगोत्री में स्तित है अगला है भारत का सबसे बड़ा बात की समholi जिले में स्तित यह भागी रथी नदी पर बना हुआ है अगला मांट एवरेस्ट पर पहुचने वाली पहली महिला इछेंदी पाल उत्राखंड से ही हैं अगला भारत के लिए पहला व्यक्तिकत गोल्ड मेडल पाने वाले अभिनव विंदा का जन्म उत्राखंड के देहरादून में हुआ है अगला भारत का दूसरा सबसे बड़ा परवत नंदा देवी उत्राखंड में ही इस्तित है इसकी उचाही 7,816 मीटर है अगला भारत की सबसे बड़ी फुलो की घाटी उत्राखंड के चमोली जिले में इस्तित है दोस्तों अगर वीडियो में कोई गल्ट मिस्टेक हुई हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और मैं आपको यह बताना चाहरू मैं एक छोटी सी कोसिस कर रहा हूँ अपने सब्विता को दुनिया के सामने लाने की यूटूब के माध्यम से इसमें उमीद है आप मेरा साथ दिन की धन्यवाद